आखिर बाबा साहेब आम्बेडकर पर सांसद में दहाड़े Chandrashekhar Azad ravan, जिसे सुनकर भाजपा सरकार के उड़े होश। तो jai bhim दोस्तों, आप देख रहे हो the Buddhist words YouTube channel. तो दोस्तों, हमारी आपसे एक ही विनंती है, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को भी लाइक कर दो और वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। और हां, अगर आप इस वीडियो को अंत तक नहीं देख सकते तो अभी वीडियो को छोड़ दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हाल ही में लोकसभा चुनाव में जीत हासिल कर नगीना से सांसद बने हैं भीम आर्मी चीफ Chandrashekhar Azad ravan. दोस्तों, बिजनौर में स्थित नगीना लोकसभा क्षेत्र नए परिसीमन की सिफारिश के बाद बनी थी। यह सीट 16 लाख वोट वाली है। यहां मुस्लिम मतदाता 6 लाख हैं, वहीं अनुसूचित जनजाति के वोटर 3 लाख से अधिक हैं। ऐसे में यह सीट बड़े नेताओं के लिए सुरक्षित कही जा सकती है। मायावती 1979 में यहीं से लड़कर संसद पहुंची थीं। 2014 के चुनाव में यशवंत सिंह ने इस सीट से जीत हासिल की थी। 2019 के चुनाव में बसपा के गिरीश चंद ने इस सीट को जीता था। मगर इस साल 2024 में नगीना सीट ने इस बार इतिहास रच दिया है। पहली बार यहां किसी प्रमुख दल के प्रत्याशी को जीत हासिल नहीं हुई है। नए नवेली आजाद समाज पार्टी के अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद 1,51,473 वोटों से विजयी हुए हैं। चंद्रशेखर को 5,12,552 वोट मिले हैं। दूसरे नंबर पर बीजेपी के ओम कुमार रहे, उनको 3,61,079 वोट मिले। सपा के मनोज कुमार तीसरे नंबर पर रहे, उनको 1,02,373 मत हासिल हुए हैं। बसपा के सुरेंद्र पाल सिंह चौथे स्थान पर हैं, उनको 13,272 वोट मिले हैं। और दोस्तों, सांसद में चंद्रशेखर रावण शपथ लेते हुए jai bhim के नारे के साथ अपने हटके अंदाज में शपथ समाप्त की। यही नहीं, जब चंद्रशेखर रावण जी की शपथ समाप्त हुई तब एक भाजपा के नेता ने कहा, और भाषण देंगे आप? ये सुनते ही चंद्रशेखर रावण जी ने कहा कि जरूर देंगे, इसलिए तो आए हैं यहां। उन्होंने सांसद में बाबा साहेब आम्बेडकर जी पर कुछ ऐसा कहा जिसे सुनकर जातिवादियों के होश उड़ गए। उन्होंने कहा कि मैं सर्वप्रथम संविधान को मानता हूं और बाबा साहेब आम्बेडकर जी को अपना आदर्श मानता हूं। मैं हमेशा से ही बाबा साहेब आम्बेडकर जी के बताए राह पर चलना पसंद करता हूं। बाबा साहेब आम्बेडकर जी ने हमें सीख दी है, हमें उस पर खड़ा उतरना है, इसलिए हमें साथ मिलकर हमारे भारत को बुलंदियों की ऊंचाइयों में लेकर जाना है। धन्यवाद बाबा साहेब आम्बेडकर जी, मैं आज जो कुछ भी हूँ आपके ही कारण हूँ। jai bhim, जय संविधान, जय भारत। दोस्तों, चंद्रशेखर आजाद, जिन्हें Chandrashekhar Azad ravan के नाम से भी जाना जाता है, एक भारतीय राजनीतिज्ञ, सामाजिक कार्यकर्ता, अंबेडकरवादी कार्यकर्ता और वकील हैं। वे जून 2024 से नगीना से 18वीं लोकसभा के सांसद के रूप में कार्यरत हैं।
वे भीम आर्मी के प्रमुख और सह संस्थापक हैं और आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। फरवरी 2021 में टाइम पत्रिका ने उन्हें भविष्य को आकार देने वाले 100 उभरते नेताओं की अपनी वार्षिक सूची में शामिल किया। आजाद पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सहारनपुर के छुटमलपुर गांव से हैं। उनके पिता गोवर्धन दास एक सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल के पद से सेवानिवृत्त हुए थे। वे एक बहुजन नेता के रूप में तब प्रसिद्ध हुए जब उनके द्वारा अपने गांव के बाहरी इलाके में the great Chamar of Gadkholi welcome you शीर्षक से एक होर्डिंग लगाई गई। चंद्रशेखर आजाद ने सभी श्रेणियों के लिए मुफ्त कोचिंग कक्षाएं शुरू कीं और गरीब छात्रों को पढ़ने के लिए मुफ्त किताबें वितरित कीं। आजाद, सतीश कुमार और विनय रतन सिंह ने 2014 में भीम आर्मी की स्थापना की। यह एक ऐसा संगठन है जो भारत में शिक्षा के माध्यम से दलितों की मुक्ति के लिए काम करता है। यह पश्चिमी उत्तर प्रदेश में दलितों के लिए निःशुल्क स्कूल चलाता है। 2022 के यूपी विधानसभा चुनावों के दौरान उन्होंने योगी आदित्यनाथ के खिलाफ गोरखपुर शहरी विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ा, जिसमें आजाद को 3% वोट मिले। उन्हें सहारनपुर हिंसा की घटना के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया था। आजाद को उत्तर प्रदेश सरकार ने राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम के तहत गिरफ्तार किया था। बाद में उनके वकील ने तर्क दिया कि गिरफ्तारियां राजनीति से प्रेरित थीं, जिसके बाद उन्हें इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने जमानत दे दी थी। दिल्ली पुलिस ने नागरिकता अधिनियम के खिलाफ दिल्ली जामा मस्जिद से जंतर मंतर तक चंद्रशेखर आजाद के विरोध मार्च को अनुमति देने से इनकार कर दिया था। उन्होंने जामा मस्जिद में विरोध प्रदर्शन किया और उन्हें दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और कई दिनों तक हिरासत में रखा। हालांकि उनके कड़ी मेहनत के बाद उन्हें यह मुकाम हासिल हुआ है। तो दोस्तों, आपके इस विषय पर क्या विचार है, हमें कमेंट करके बताइए। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय भीम, जय भारत, धन्यवाद।